khatu shyam ji, जिन्हें भारत में भगवान श्री कृष्ण के अवतार के रूप में पूजा जाता है, उनकी कथा अत्यंत प्राचीन और पवित्र मानी जाती है। उनकी कहानी महाभारत काल से जुड़ी है और भक्तों के लिए यह कथा विशेष महत्व रखती है। खाटू श्याम जी का असली नाम बर्बरीक था और वह महाभारत के महान योद्धा भीम के पोते और घटोत्कच के पुत्र थे। बर्बरीक बचपन से ही अत्यंत वीर और शक्तिशाली थे। उन्हें भगवान शिव से तीन अभेद्य बाण प्राप्त हुए थे, जिनसे वह किसी भी युद्ध में विजयी हो सकते थे। इन बाणों की शक्ति इतनी थी कि केवल तीन बाणों से वह पूरा युद्ध समाप्त कर सकते थे। जब महाभारत का युद्ध प्रारंभ होने वाला था तो बर्बरीक ने अपनी माता से कहा कि वह भी इस युद्ध में भाग लेने जाएंगे। उनकी माता ने उनसे वचन लिया कि वह सदैव हारने वाली पक्ष की सहायता करेंगे। इस वचन के साथ बर्बरीक कुरुक्षेत्र की ओर चल पड़े। जब भगवान श्री कृष्ण ने बर्बरीक को युद्धभूमि की ओर जाते देखा तो उन्होंने बर्बरीक से पूछा कि वह किस पक्ष का समर्थन करेंगे। बर्बरीक ने कहा कि वह हारने वाले पक्ष का समर्थन करेंगे। श्री कृष्ण जानते थे कि बर्बरीक की शक्ति इतनी प्रबल थी कि वह किसी भी पक्ष को विजयी बना सकते थे। इससे युद्ध की स्थिति असंतुलित हो जाती और धर्म की स्थापना नहीं हो पाती। श्री कृष्ण ने बर्बरीक की परीक्षा लेने का विचार किया। उन्होंने उनसे पूछा कि वह अपने तीन बाणों से क्या कर सकते हैं। बर्बरीक ने बताया कि एक बाण से वह सभी दुश्मनों का नाश कर सकते हैं, दूसरे बाण से वह सब कुछ वापस ला सकते हैं और तीसरे बाण से वे अपने कार्य को पूर्ण कर सकते हैं। श्री कृष्ण ने समझाया कि बर्बरीक के युद्ध में शामिल होने से युद्ध का सारा परिणाम बदल जाएगा, इसलिए उन्होंने बर्बरीक से उनका सिर मांग लिया। बर्बरीक ने अपने गुरु भगवान श्री कृष्ण की बात को मानकर अपने सिर का बलिदान दे दिया। श्री कृष्ण ने उनके बलिदान को अमरता का वरदान दिया और कहा कि कलयुग में तुम खाटू श्याम जी के रूप में पूजे जाओगे। श्री कृष्ण ने बर्बरीक के सिर को एक पर्वत के ऊपर रख दिया, जहां से उन्होंने पूरा महाभारत युद्ध देखा। खाटू श्याम जी की पूजा। बर्बरीक का वही सिर राजस्थान के सीकर जिले के खाटू गांव में प्रतिष्ठित है और आज उसे खाटू श्याम जी के नाम से जाना जाता है। उनके मंदिर में भक्तजन बड़ी श्रद्धा और भक्ति से दर्शन करने आते हैं। खाटू श्याम जी को कलियुग का देवता माना जाता है और यह विश्वास किया जाता है कि वे सच्चे हृदय से की गई प्रार्थना अवश्य सुनते हैं। इस प्रकार बर्बरीक, जिन्हें खाटू श्याम जी के नाम से जाना जाता है, की कथा हमें त्याग, बलिदान और धर्म के मार्ग पर चलने की प्रेरणा देती है।
जय खाटू श्याम बाबा। बोलो हारे का सहारा खाटू श्याम हमारा।